नमश्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सपने में किसी भी तरह की मृत्यू का दिखाई देना अर्थात मिरत्यू कई परकार से दिखाई देना जैसे कि आत्म हत्या अर्थी शव इत्यादी तो इस परकार से आपको सपने में किसी भी परकार की मृत्यू होते हुए दिखाई देना किस परकार का संकेत देती है उसका क्या मतलब होता है तो जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेके अंतर तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंसता रहे तो आईए जानते हैं सपने में किसी भी तरह की मिर्तिव का देखना क्या संकेत देता है तो आईए जानते हैं सपने में किसी भी तरह की मिर्तिव देखने का क्या मतलब होता है तो दोस्तों सबसे पहले जानेंगे किसी मर चुके इनसान को सपने में देखने का क्या मतलब होता है तो कोई आपका अपना या रिष्टेदार जो की मर चुका है उससे आप अपने सपने में बात करते हैं इसका मतलब है कि मन की कोई इच्छा पूरी होने वाली है अब इसके बाद अगर आप सपने में मिर्त्यू होते हुए देखते हैं अपनी या किसी और की मिर्त्यू को देखने का मतलब है कि आपके जीवन में जो कुछ परेशानी है वो खतम होने वाली है एवं कुछ नई शुरुवात होने वाली है किसी मुर्दे का दिखना मतलब आपकी मन चाही इच्छा पूरी होने वाली है अब सपने में आत्म हत्या देखना सपने में आत्म हत्या देखना इस बात का परतिक है कि जो आपके जीवन में ऐस एहनिये वह जरूरी बात नहीं है उसे बाहर निकाल दो तो इसके बाद जानेंगे सपने में भूत देखने का मतलब तो सपने में किसी के भूत को देखना अशुब माना जाता है इसका मतलब है भविश्य में आपको किसी तरह के भारी नुकसान का सामना करना पड़ेगा सपने में हत्या होते हुए देखना अर्थात सपने में किसी की हग्त्या देखना ये अशुब सूचक है इसका मतलब है कि आपको कहीं से दोखा मिलने वाला है सपने में अर्थी देखना रोग्यों को अगर ये दिखाई दे तो अच्छा माना जाता है इससे उनके जल्दी ठीक होने के आसार होते हैं सपने में किसी का शव देखना ये अच्छा होता है इसका मतलब है आपका भाग्योद्य होने वाला है सपने में मरे हुए इंसान से बात करना अब इसका मतलब होता है कि आपके मन की इच्छा पूरी होने वाली है तो दोस्तों ये कुछ मतलब थे सपने में किसी भी तरह से किसी की मिर्ट्यू को देखने के तो आशा करते हैं हमारे दुआरा दी गई ये जानकारे आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नमस्कार